बिस्मिल्लाई रख्मान यहीम असलाम उलेकूम डियर स्टूडेंट्स आज हम करने लगे हैं क्वेस्चन नंबर फाइब ओफ अक्सराइब 10.2 10.2 का क्वेस्चन हम 5 स्टार्ट करने लगे हैं यह देखें इसे फाइब का ए पार्ट में पहले करता हूं ठीक है वह कहता है फाइब देखें फाइब एक्स विच को रस्पॉंद्स तू स्टैंडर्ड वेडियू अब पहले थी नॉर्मल नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन की बात अब स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रिबूशन की बात कर रहा है जिसमें उसे दो वेल्यू दे दिये जो के जी की है जी के एक वेल्यू देए उसने माज़े टू पॉइंट जीरो फाइव स्टैंडर्ड डाइज्ट वेल्यू है ठीक है फिर वह कहता है एक्स अप्रोचेस टू नॉर्मल एक्स नॉर्मल को अप्रोच कर रहा है जिसमें पहले वेल्यू की वेल्यू है दूसरी जो आप वेरियंस की है ठीक है 3.8 38 होगा ओके पहले यहां वेल्यू जो थी वह आपको पता मील की होती है ठीक है दूसरी वेल्यू जो थी वह सिग्मा स्केर यानि के पापॉलेशन वेरियंस की होती है ठीक है अब हमने जो यूज करना वह तो स्टेंडर्ड एवियेशन है सिग्मा 38 का हम स्केर रूप ले लेंगे तो आपको पास अंसर आएगा 6.16 ठीक है म्यू की वेल्यू है 62.3 ओके अब इसका हम पहला पार्ट ही कर लेते हैं पहले पार्ट में वह कहता है कि इसका हमने डेटा पहले ही लिख लिए है अब उसमें का एक्स की वेल्यू फाइंट करनी है एक्स की वेल्यू कैसे फाइल करनी है क्योंके हम जानते हैं यह देखें यहां तर्मियान में हमने एक लाइन लगा रहे हैं यह पेमाने से ठीक है यहां हमने लिख देना है कि एस वही नव इस ब्रॉट को झी तो जी शी इकल टो एक्स मैनिस म्यू जीड़ाि बाइस सिg माघंज से इतिनाट क्यूंकि दो मैं अगर्क नयोथि थी तो मैं एक ही साइड को स्वर्ण करता हधए एक्स मैर्हिस म्यू पैस जी की दो तो डिफिन्ट वेल्यूज हैं पहले स्कॉर्ल करता हूं यहां मैं रखता हूं माइनस टूपइंट जीरो फाइव इस इकल दो एक्स माइस म्यू डिवाइड बाइस सिग्मा एक्स की वेल्यू हमने फाइड करने हैं म्यू की हमें दीगी यह कि जो के रसी टूपइंट थ्री डिवाइड बाइ सिग्मा सिग्मा आपने पहले ही नकाली है यहां 6.16 ठीक है माइनस 2.05 यहां यह डिवाइड हो रहा है इसको इदे ले जाएगा तो मल्टिप्लाई हो जाएगा ठीक है आपने इसे कैल्कुलेटर से सोर्ग कर लेना है और यह माइनस 62.3 दे जागे प्लस ह हो जाएगा ठीक है अब यह से मल्टिप्लाई करता हूँ तो मेरे पास समस्रात है माइनस 12.628 ठीक है एक माइनस 62.3 एक सिदर ही रखें के यह इदर आगे प्लस हो जाएगा प्लस कर दो केंप लेडर से अब पास समस्रा आजएगा 49.49 59.67 यही हमें रिक्वाइड अंसर है इसी तरह हम इदर करेंगे जी की तरह का दो वाल्यू जाएगा इदर दूसरी रखेंगे टूप यहां आएगी 0.86 इस एकल टू एक माइनस म्यू म्यू की वैल्यू आपको पता है सिची 2.3 यह डिवाइड कर दें सिग्मा पर जो के आर वैरियंस को वैरियंस को वैरियंस का मिने स्केर रूट लिया तो सिग्मा आगया ठीक है इसको इदर ले जाएंगे 6.16 को 80.86 से मल्टिप्लाई करेंगे तो आपके पास अंसर आ जाएगा 5.2976 एक माइनस एक 2.3 यहां माइनस का इसी जाएगे प्लस का हो जाएगा इदर प्लस कर देना है तो आपको पास अंसर आ जाएगा 67.5976 ठीक है अगर आपने इसे टू डिजिट तक फिक्स करना है तो आपकी माद्दी है 6.67.5959 आपको पता है नाइसे पिछला अदर जो है वो 7 है 5 जब 5 से बढ़ा हो तो पिछे में प्लस कर देते है 59 में प्लस करेंगे तो 60 आजाएगा 60.60 ठीक है यही हमें रुक्वाइर अलसर था अब यसी तरह में इसका दूसरा पार्ट बिल कर लेते हैं इसमें कहते है इसमें कहते है एक्स अप्रोच इस टू नॉर्मल मियू एंड वेरियंस ठीक है यहां मियू की वैल्यू जो है वो मियू ही रखेंगे वो में सिख्रों सकेर ही प्रोवाइड किया गया है तो हम सीघमा बनाएगेिस कटके रूट्र लेकर ने कर तो यह सिंगमा इसे एकलितू सि़ू हैं अब कि अब क्या करना है आपने जी इदर रखना है ठीक है X-MU डिवाइड बाइस सिग्मा इसी तरह एक जी इदर रखेंगे X-MU डिवाइड बाइस सिग्मा यूज वही में पैठल करना है जो पिछले कुस्ट में करते हैं इसकी लोजिक मैंने आपको बता दी है करना आप लोगों ने खुद है चलिए जो मैं खुद ही हाल कर देता हूं आपसे बतानी होगा भी या नहीं 2.05 X-MU डिवाइड बाइस सिग्मा सिग्मा इसी तरह यह भी मैं साथ-साथ ही कर लेता हूं 2.86 is equal to X-MU डिवाइड बाइस सिग्मा मैं इसको सिग्मा को इससे मल्टिप्लाई कर दो हूं इदर भी सिग्मा को इससे मल्टिप्लाई कर दो हूं यही हमारा अंसर होगा तो मैं इसका थर्ड पार्ट कर चाहूं थर्ड में कहता है यहां अब एक चीज़ देखें पहली वैली मीन की है यह मियू है यह सिग्मा स्केयर है छोफें की दो वैलीए ए है और सिग्मा स्केयर भी है हमें चाहिए सिग्मा तो उठ ले लेंगे कि वैर्ड का भी और सिग्मा स्केयर हमें werde बैरमितर की व्यवयर्वंनिट्टर कीड़ों हो गये oyun ुच में मैं दो पैरमितर ही चाहिए होते हैं वीयड बैरियंस वीयर्यश हम सिग्मा नकाल लेते हैं standard deviation ठीक है अब हमें जी की वही दो values दे गई है पहली हम use करेंगे जी is equal to x minus mu divided by sigma यहां जी की value मैं use करता हम 2.05 minus x minus mu mu कितना है a सिग्मा कितना है बी स्केर रूट यह इदर आके multiply हो जागा minus 2.05 b स्केर रूट यहां a आके plus हो जाएगा आप यह इदर भी लिख सकते हैं कोई फरक नहीं पढ़ने वाला ठीक है यह x यह x की value होगी ठीक है इसी तरह आपने इदर लिखना जाए जी is equal to x minus mu divided by sigma बड़ी प्यारी सी करके आपने यह line लगाने है पैमाने से और यहां लिखने 0.86 standardized second value जो है 0.86 x में से mu minus कर देंगे mu a है 20 के root divide कर देंगे यह इदर आक multiply हो जाएगा 0.86 प्लस a is equal to x x is equal to a plus 0.86 b ओके यही हमें रुकाइट देंगे अब इसका हम देखते है बी पार्ट में वह कहते है एक्स अप्रोच इस्टू नॉर्मल एक्स नॉर्मल को अप्रोच करता है ठीक है एक्स अप्रोच इस्टू नॉर्मल दो पैरामिटर में दिए गए हैं प्रोच इस्टी फूर ठीक है पहली वैल्यू आपको पता है में की होती है मीं जो होगा वह हंड्रड हो यह सिग्मा स्केर की दूर्ट इस्टी फूर है हमें सिग्मा चाहिए जो के एट आजाएगा 64 का स्केर रूट लेंगे तो आपको पास अच्सर एट आजाएगा तो इसके बाद आपने वही मेतल करना जो पिछे करते आए हैं फिर वह कहता है फाइंड दी वैल्यू ओफ ए यह की वैल्यू फाइंड आपने करने है ठीक है यह हमें रॉक्वाइड असाच एट पी इंटू एक्स ग्रेटर थैं ए पी इंटू एक्स लेस दें एक्स दें एज एगल टो पॉएट नाइन फाइब आपने से स्टेंटर्ड वेरीपल में इस इस मियू मार्स करते हैं नियू से टे एज लेस देन ए माइनेस मियू के वैली की फैलिट यह इतनी हंडरेड डिवाइड कर देना 64 का आएज एक्स के नाइन फाइब यह स्टेंटर नोड में रेंटर वेरियाबल जही बन गया है यहां पॉइट नाइन फाइब ही रहेगा अब हमें पते जब लैसे देन की बात है यह तो फाई ओफ ए यह की वैलु किते ही है इस तारा ए होता है यहां इसको इदर लेत तो इनвержagementं हो जाएगा । पॉइंट नाइन पाईव ए मैंनस हंड्रड द्वाइड बाई एट पॉइंट नाइन फाइव कि रो में देखना इनमस वारे टेपल में ठीक है जिरो जिरो कहींचे आपको वैल्यू मिल जाएगी जो के मेरे पास आ रही है यह 1.6449 अब एट को इससे मिल्टिप्लाई कर देना ठीक है और हंडर को प्लस कर देना इतर मैंनस का है जिरो प्लस का हो जाएगा तो आपके पास जो वैल्यू आएगी मैं डारेक्ट सूल कर देता हूं आपके पास वैल्यू आएगी 113.16 अब अच्छ अब अच्छा इसका अपने सी पार्ट को खुद करना है आपको इसकी लोजिक बता देता हूं वो कहता है एक से प्रोच इस टू नॉर्मन एक से नॉर्मन को अप्रोच कर रहा है ठीक है 60 60 and 25 फार्ट इस वैल्यू आपका है 60 सिग्मा स्केर जो है वो है आपका 25 हमें सिग्मा चाहिए जो आजाएगा 5 ठीक है एक ही वैल्यू हमें रिक्वाइड है वो ही फाइंट करना ही आना अब क्या कर रहेंगे उसने का है एक पी इंटू एक्स ग्रेटर दन है एसे ठीक है इस इकल टू पॉइंट एड्ट थ्री सेवन ग्रेटर दन की बात हो जाए तो आपको बता है वान माइनुस वाइओ फाइओ लिकना पहले इससे पहले लिकना में इससे स्टैंट नौर्म रेंडर वेरीबल में कनवर्ट करना पड़ेगा एक्स मैंस म्यू द्वाइड बाइस सिग्मा इस फाइओ लिक देना है फाइव वाली वेल्यू जो है वो इदर ले जानी है ठीक है ताके वो माइनस जाया और उसका आपको इपहाम ना रहे और वन में से यह पॉइंट एट त्री सावन माइनस हो जाएगा ठीक है फिर फाइड को जब इदर ले जाएगे अंसर का इंव होस्त अवैस अली को देजिए अजाज़त अल्ला नेके बाद